स्वपरागण और पर परागण में अंतर। ये जो आपका पौधा है वहाँ एक गेहूं का पौधा है और गेहूं के पौधे में स्वपरागण होता है। और एक पौधा और है हमारे पास, ये गेंदे का पौधा है और इस पौधे में पर परागण होता है। इन दोनों पौधों के जरिए हम स्वपरागण और पर परागण का अंतर देखेंगे। तो सबसे पहले समझते हैं स्वपरागण। देखिए, स्वपरागण हम जानते हैं कि जो स्वपरागण की प्रक्रिया होती है वहाँ उसी पौधे में होती है, या तो उसी पुष्प में होगी या उसी पौधे के किसी दूसरे पुष्प में होगी, पर लेकिन पौधा एक ही रहेगा। तो यानी कि जब पौधा एक ही रहेगा तो पौधा द्विलिंगी होना आवश्यक है, यानी उसमें नर भाग भी होना चाहिए और मादा भाग भी होना चाहिए। ठीक है, तो सबसे पहले ये जो गेहूं के पौधे की विशेषता ये कि यह क्या है, द्विलिंगी पौधा है, अर्थात इसमें नर भाग भी और मादा भाग भी है। ठीक है, दूसरी चीज़ है कि जब स्वपरागण की प्रक्रिया जब एक ही पौधे में होगी तो इसके लिए कोई बाह्य माध्यम की आवश्यकता नहीं होगी। ठीक है, तो इसके लिए कोई बाह्य माध्यम की आवश्यकता भी नहीं होती है। तीसरी चीज़ है, पर एक, एक कमी है इसमें। देखिए, कमी क्या है कि इसके जो पुष्प है, ये दिख रहे हैं आपको, इसको हम गांव की भाषा में बोलते हैं फुलेरा। ठीक है, जब आपके गेहूं में आता है फुलेरा, तो इसके जो फुलेरा है या फूल है, इसके जो पुष्प है ये आकर्षकहीन होते हैं, मतलब देखने में हमें आकर्षित नहीं करते हैं। गंधहीन भी होते हैं, इनमें से गंध भी नहीं आती है। पर लेकिन साहब पर परागण के द्वारा जो पुष्प बनता है वह पुष्प आपको देखने में आकर्षित करेगा, आपको उसमें से गंध भी आएगी, सुगंध आएगी। ठीक है, पर ऐसा गेहूं के पौधे में नहीं होगा, यानी स्वपरागण में नहीं होगा। तो इसके पुष्प आकर्षकहीन, गंधहीन होते हैं। और एक चीज और है कि जब इसके द्वारा जो बीज बनेंगे वह आकार में छोटे होते हैं और साथ ही साथ बीजों की संख्या भी कम होगी। ठीक है, इसके द्वारा जो बीज बनेंगे वह कम होंगे और वो साथ ही साथ आकार में भी छोटे होंगे। और पर परागण में देख लीजिए, देखिए ये पर परागण की जो प्रक्रिया होती है वह अलग-अलग पौधों में होती है, यानी कि ये दो पौधे मैंने ले लिए, ठीक है, और दो पौधों में ये पर परागण की प्रक्रिया होगी और इसके परागकोश से परागकण इस पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचेंगे। तो इस प्रक्रिया को हम क्या कहेंगे, पर परागण कहेंगे। ठीक है, अच्छा, पर परागण में एक खासियत है, इसमें भले ये चाहे ये पौधा नर भाग हो या मादा भाग हो, यानी कि ये तो भले ही एक लिंगी हो या द्विलिंगी हो, कोई जरूरी नहीं। तो ये जो प्रक्रिया है पर परागण की, वहाँ एक लिंगी पुष्प और द्विलिंगी पुष्प दोनों प्रकार के पौधों में हो सकती है।
लेकिन जब इसके परागकोश से परागकण यहाँ पर आएंगे तो किसी ना किसी माध्यम की आवश्यकता होगी, यानी किसी न किसी के जरिए तो आएंगे, तो वह माध्यम आपका हो सकता है जल, वायु, कीट। ठीक है, तो पर परागण में दो चीज देखी आपने, जो पर परागण की प्रक्रिया है वहाँ द्विलिंगी पुष्प या एकलिंगी पुष्प दोनों में हो सकती है, पर इसके लिए बाह्य माध्यम की आवश्यकता होती है। और तीसरा पॉइंट आपको दिख ही रहा है कि इसके जो पुष्प है आपको आकर्षक हीन ए सॉरी आकर्षक रहेंगे और गंधयुक्त रहेंगे, यानी कि आकर्षक करेंगे, आपको आकर्षित करेंगे उसकी तरफ, और इनमें से गंध सुगंध भी आएगी। और इसके द्वारा जो बीज बनेंगे वो संख्या में अधिक भी बनेंगे, किसके द्वारा? पर परागण के द्वारा। और बीज का आकार भी कैसा होगा? स्वपरागण की तुलना में बने बीजों की तुलना में कैसा होगा? बड़ा होगा। तो पर परागण के द्वारा बने बीज संख्या में भी अधिक होंगे और साथ ही साथ आकार में भी बड़े होंगे। अब देखिए अब इसका अंतर कैसे बनाएंगे। देखिए स्वपरागण के लिए पुष्प का द्विलिंगी होना आवश्यक है और पर परागण के लिए पुष्प का द्विलिंगी होना आवश्यक नहीं है, अर्थात वो द्विलिंगी होगा या एकलिंगी होगा, दोनों प्रकार के पुष्पों में हो जाएगा। और इसके लिए बाह्य माध्यम की आवश्यक नहीं है और इसके लिए बाह्य माध्यम की आवश्यकता होती है, जैसे जल, कीट आदि। स्वपरागण के द्वारा बने बीजों की संख्या कम होती है और पर परागण के द्वारा बने बीजों की संख्या अधिक होती है। इसमें बीज का आकार छोटा होता है, इसमें बीज का आकार बड़ा होता है। और इसके द्वारा बने पुष्प रंगहीन, गंधहीन और मकरंदहीन होते हैं और इसके द्वारा बने पुष्प गंधयुक्त होते हैं। तो सिंपल सी बात है, आपको देखिए एक चीज याद रखना है, स्वपरागण। स्वपरागण में आपने देखा कि पुष्प का द्विलिंगी होना आवश्यक है, बाह्य माध्यम कोई आवश्यक नहीं है। इसके द्वारा बने बीज आकार में छोटे होते हैं और साथ ही साथ उनकी संख्या भी कम होती है। और इसके द्वारा बने पुष्प गंधयुक्त, गंधहीन और आकर्षकहीन होते हैं। उसी प्रकार पर परागण में आप इसका उल्टा कर दीजिए। देखिए इसका, इसके पुष्प का द्विलिंगी होना आवश्यक है, इसके लिए पुष्प का द्विलिंगी होना आवश्यक नहीं है। इसके लिए बाह्य माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है, इसके लिए बाह्य माध्यम की आवश्यकता होती है। इसमें बीजों का आकार छोटा होता है, इसमें बीजों का आकार बड़ा होता है और इसके द्वारा बीज बने, जो बीज बनते हैं वो संख्या में कम होते हैं और इसके द्वारा बने बीजों की संख्या अधिक होती है। ठीक है, और नंबर पाँच, इसके पुष्प आकर्षकहीन, गंधहीन और मकरंदहीन होते हैं और इसके पुष्प आकर्षक और गंधयुक्त होते हैं। तो इस प्रकार ये अंतर था आपका। देख तो आप इसे का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसे अच्छे से कंप्लीट कीजिएगा। बड़ा ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये हर साल परीक्षा में आता है। ठीक है।